हे नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए इंट्रेस्टिंग वीडियो पे बिसिकली यह वीडियो होने वाला टॉप 10 लुए नपीसी गेम और वो ओपन वर्ल्स होने वाले तो हमारा जो लिस्ट में जो सबसे पहला गेम आता है दोस्तों उसका नाम है जीडिये फॉर एंड मेरे को जरुवत नहीं जीडिये फॉर के बारे में ज्यदा एक्स्प्लेइन करने के लिए एक एक्शन एडवेंचर एंड शूटिंग गेम है गेम को डेवलफ किया है रॉक् तो इंटल को टुडियू में अराम से चल जाएगा तो इसके बारे में बताने के जरुवत नहीं पर फिर भी हमने इसको टॉप टू में लिया है तो यार इसकी बारे में एक्स्प्लेइन करना पड़ेगा तो बहल कर एक एक एक्शन एडवेंचर एंड शूटिंग गेम है जिसको डेवलेब किया है उनाइटट फॉन गेम ने तो गाईस यहां हम इसे लोग पीसी में खेल सकते हैं बिलकुल आप इसे लोग फीसी में खेल सकते हैं पर हम गौर करते हैं इसके सिस्टम रिक्वार्मेंट की मिनिमम चूची भी होना चाहिए ग्राफिक अट की बात करते हैं तो आज की डीट पे आर सभी कंप्यूटर में इससे जाधर रहते हैं बाइदी फॉल्ट मैं बोल रहा हूं ठीक है और यहां पर आपके पास प्रोसेसर होना चाहिए को टुडियो जो कि बहुत ही पुराना है एंड स्पेस खाली मिनिममम यार 15 जी भी होना चाहिए तो आप अराम से इस गेम को अपने पीसी पे खेल सकते हो डाउलोड करना है लिंक विल बी इन देस्क्रिप्शन आप सेम वेबसाइट पे डारेट लिंक जाके कर सकते हैं तो यार चलते हैं अपने थर्ड गेम के उपर जिसका नाम है जस्कॉस्ट टू एंड यह गेम भी बहुत ही अमीजिंग दोस्तो यह भी लुएंड पीसी में अराम से चल जाता है इस गेम के बाले में तो आमें डिस्क्राइब कर देना चाहता हूं दूस्तो जस् आपका 23rd March 2010 को है और यह भी ओपन वर्ल्ड गेम है यह आपका PC, PS3 एंड एक्सबॉक्स सबके लिए आता है बट अभी हम PC के लिए बात करने है तो गाइस इस गेम का system requirement में थोड़ा बता देना चाहता हूं दूस्तो राम निमम आपके बास 2GB होना चाहिए ग्राफिक काट क सब्सक्राइब के बात को तो मिनमम दूस्तों पांसो बारें भी नीड है और दूस्तों प्रसेसर की बात को दो इंटल को टुडियू में अराम से चल जाएगा स्पेस की बात को तो 10GB के आसपस दूस्तों आपके PC या लापटाव पे स्पेस खाली होना चाहिए अगर आपक ये भी एक open world game जैसा ही ये भी आप low in PC पे खेल सकते हो तो गाइस इस गेम के पर में थो डिस्क्राइब कर देना चाहता हूँ प्रोटोटाइब भी एक action adventure और शूटी ये में इसे डेबलब किया गया radical enterprises के थ्रू और दूस्तों इस गेम को publish किया गया 9 June 2009 को ये भी एम आपका Xbox PlayStation और Windows के लिए है पट यहां पर हम PC के लिए बात कर रहे है और विल्गेस इस गेम का system requirement बहुती लू है और आपके पास एक low in PC है तो इसे अराम से खेल सकते हो यहां पर हम बात कर लें दूस्तों system requirement की तो यहां पर आपके आस राम minimum 1GB होना चाहिए और ग्राफिक काट की बात को है तो बहुती पुराना प्रोसेसर है उसमें आपका गेम अराम से चल जाएगा बढ़ते हैं हमारे 5th game के उपर मैं Assassin's Creed 3 तो amazing game है यह भी open world game है और आप भाली भाती जानते हैं यह कैसा game है पर आपको मैं पता दूँ Assassin's Creed भी action adventure and shooting game है यहां पर आपको open world map मिलता है यहां पर आपको बहुत सरे missions मिलते है और इस game को डबल अप किया गया है Ubisoft के तुरू and guys यह भी game आपको PS3 and Xbox मिल जाता है इसे आप PC में भी खेल सकते हो यहां पर हम system requirement बात कर लेते हैं इस game का system requirement अप्रॉक्स बहुत ही लो है इस game का system requirement minimum system requirement यहां मैं बहुतार हो रहा है minimum 2 GB होना चाहिए ग्राफिक कट की बात कर तो मिलम 500 बारे भी नीड है और प्रोसेसर की बात को तो intel code to do में अराम से चल जागा space की बात करते हैं मिनिमम आपकी PCI laptop 12 GB के आसपा space खाली होना चाहिए इस game का भी link आपको मेरे description मिल जाका आप वहां सकते हमारे website से download कर सकते हैं वरते हैं हमारे 5th game के उपर game है वो है हमारा Far Cry 3 और इसे भी डबलब किया गया है Ubisoft के दोबारा ये भी action adventure ने shooting game है इसमें भी आपको missions complete करने रहते हैं इस game का मेरे को सबसे अच्छा बात ये लगता है कि एक open world है आप पूरा घूंगा market कुछ भी कर सकते हो तो यहां पर हम system requirement की बात कर लेते हैं कि दूसर इस game का system requirement है कि हम इसे low in PC में खेल सकते हैं जी हां दूसर फार क्राइट 3 को आप low in PC में खेल सकते हो रहा मिनीमम 2GB होना चाहिए क्राफिक कार्ट की बात को तो में 500 भी नीड है और दूसर प्रसेसर की बात को तो इंटल को टूडियो में अराम से आपका चल जाएगा आपके पास space approach 12GB के आसपा space खाली होना चाहिए तो इस game को आप आराम से खेल सकते हो इसे भी download करना तो link will be in the description आप जाके download कर सकते हैं हमारे website बढ़ते हैं हमारे छटे गेम के ऊपर का नाम है Mafia 2 का action, adventure and shooting game action, adventure, shooting इबल सकते हो और इसे develop किया गया है 2K game So guys, इस game का मैं विसेकली बता दो इस game को आपको published कब किया गया है इस game को published किया गया 23rd of August and यह Windows platform के लिए भी है PS4 के लिए भी है और almost अभी platform के लिए game upload and यहाँ पर हम system requirement की बात कर लेते है So guys, इस game का system requirement बहुती लो है मतलब जैसे मैं series चलते आ रहा है मतलब जितना उतना ही है RAM minimum 1.5GB होना 5GB होना चाहिए, ग्राफिक कार्स की बात को तो minimum 500 बराम भी नीड है और प्रोसेसर की बात को है तो item D में आपका यह game अराम से चल जाएगा Space की बात कर तो minimum 10GB के असपर space आपके पास खाली होना चाहिए इसमें आपको action adventure shooting पूरा मिलता है यह भी open world game है अगर आपको download करना है तो link will be in the description अप आराम से जाएगे इसे download कर सकते हो हमारे 7th game के उपर Sand Road 3 and guys यह तो सबसे action adventure shooting game है यह भी आपको open world game है इसे developed किया गया है evaluation and published किया गया है THQK through and is dateable 15 November 2011 है and is game के बारे में थोड़े describe कर देना चाहता हूं दूस्तों यह एक मतलब बोला जाए तो amazing game है इसमें आपको missions मिलते हैं plus आप इसमें थोड़े funny movement भी कर सकते हैं 3rd इसमें का graphics होती अच्छ है दूस्तों इसका रिमांस्टेट वर्जन है बट उसका system requirement थोड़ा हाई है मतलब 4gb RAM में चलता है बड़ यह संत्रों 3rd है यह दूस्तों आपको 2gb RAM यहां पर में system requirement की बात कर लेता हूं यहां पर 2gb होना चाहिए graphic cards की बात को तो minimum 500 बार में भी नीड होना चाहिए और प्रोसेसर के बात को dual core में game आराम से चल जाएगा तो दोस्तों हमारे 8th game के ऊपर मैं LNR8 तो गाइस इस game को इस game का क्या कहना तो गाइस यह game आप बोल सकते हो कि यह GTA 4 & Mafia 2 का remix है आप यह बोल सकते हो और यह भी action adventure & shooting game है इसमें भी आप घुम फिर सकते हो मतलब city में इधर हुदर घुम सकते हो mission complete करने के अलावा इसे डवलब किया है Rockstar ने और यह game पब्लिश हो है 17 May 2011 को इसका भी system requirement बहुत ही लो है आप आराम से अपने low-end PC में खेल सकते हो यहाँ पर हम बतादे system requirement कि यहाँ पर राम आपके बास RAM 2GB होना चाहिए यह drivers में थोड़ा लोचा खड़ता है और इसका अगर आपको डावलोड लिंक चाहिए तो विल भी in my description आपको मेरे website पर आप जाके सर्च कर सकते हो गेम का नाम डाल देना सब डारेट लिंगे दोस्तों आप आराम से जाके आवलोड कर सकते हो बढ़ते हमारे 9th नंबर वाल गेम है उसका नाम है The Sableter तो यह भी गेम बहुत ही अमेजिंग है यह भी आपका action adventure के category में आता है यह एक open world game है और इस game को develop किया गया है आपका pandemic studio के द्वारा और यह game release हुआ था आपका 19 November 2009 को यह भी आपका पूरा GTA 4 जैसा game है इसमें भी आप open world जैसा game है इसमें भी आप घूम फिर सकते हो missions complete कर सकते हो इस game का मेरे को सबसे अच्छा बात यह लगता है कि इसका system requirement है वो बहुती comment game का यार graphics आपको इतना बड़ी है मिलने वाला है कि आप बोलोगे वाह क्या game है और यह भी सभी platform के लिए उपलब्द है यहां पर मैं system requirement की बात करने ना चाहता हूँ दूस्तों RAM minimum 2GB होना चाहिए ग्राफिक कार्स की बात करो यार तुम मेरी मम 500 बाना भी नीड है और दस्तों प्रोसेसर की बात कर तवर दूल कोर में game अराम से चल जाएगा आपको मेरे डिस्क्रिप्शन वाक्स में मिल जाएगा आप वहां से कि आउनलोट कर सकते हैं पढ़ते हैं हमारे आखरी game के ओपर यार 10th number game जो 10th number का game है उसका नाम & उसका नाम है Bully SE यह game भी आपका action adventure shooting game है and इसमें भी आपको missions मिलते हैं and जोस्तों सब गेम की सबसेची बात यह है कि यार यह game opened world है आपको बहुत सरे missions मिलते हैं and इस game को डबल अप किया गया रॉक्स्टार के थुरू and रॉक्स्टार अगर अगर वोई game बनाता है तो तभाही गेम रहा है बुली के जो series यह game का वह आपको बताने के जरूवत ही बहुत ही अच्छा है अगर आपको इसको भी डाउनलोड करना है तो इसका भी लिंक आपको मेरे वेबसाइट में बिल जाएगा अगर आपको इसको भी डाउनलोड करना है तो इसका भी लिंक आपको मेरे वेबसाइट में मिल जाएगा आप महां से डाउनलोड कर सकते हैं आपको दोस्तों कि ये वीडियो को पसना है वीडियो को लाइक करो शेयर को और सब्सक्राइब करो और हाँ दोस्तों अपने फ्रेंच राजर रूट शेयर करो जो इस वी टॉप 10 गेम अभी तक खेलनी पाई या उन्हें इन टॉप 10 गेम में से कोई भी एक गम पसंद है त तो अपना ख्याल लगना और अपने परिवार का ख्याल लगना तब तक लिए जय हिन जय भर